आज हम महवय का जूस बनाएंगे दोस्तों हमारे पास इतने सारे महवा है किता अच्छा महवा है और मैंने इसको दो पानी दो लिया है इंदम साफ सत्रा महवया है कितने अच्छी महवय हैं इसके खुश्बू बहुत अच्छी लगती है और आज हम इसका जूस बनाएंगे और जूस बनाकर दिखाएंगे कइसा जूस बनता है इसका कर्शा जूश पी सकते हैं और इसको पाकाकर भी इखा सकते हैं इसमें जो गंडगी थी उसको दो दिया है सब गंडगी निकल गही तमसा रामरा हिoku अब इसको हम जूश बनाएंगे इसका जूश जो है इसका जूश जो है हमको इस प्रकार से निकालना है दिख रहे हैं हाथ से कस्की दबा दबा करके हम इसका जूश निकालेंगे इसका अरास हमने इसको दबा दबा की निकाल लिया है इतना हमारा जो है निकल गया है इसका अब हम इसको चनी से छानेंगे एक बार और इसमें थोड़ा से मसल की आउर रस निकाल रहे हैं इसको कच्चा भी खासकते हैं और इसको उगाल कर सकते हैं और इसको शुखा की भी खासकते हैं क्योंकि यह हमारे शरीर में जो है कि बहुत फाइदा करता है जिसे पैर में घुटने में दर्द हो कहीं भी दर्द हो फाइदा करता है बोटी है कि इसको अब जोश्च था इसको ने का में निकाल लिया और इसको लास में इंडालते हैं पीने यह इसको शुखा शुखा प्लिमें टिक पीना चाहिए और बहुत बहुत भारी आधी लिए शुखा़ए इस इसको पचाना वह पूस्पी रहोता है इस पचाना बहुत पिरूता है